नमस्कार, टॉप खबर में, टॉप breakingnews में फिर से मैं एक बार आपका स्वागत करता हूं। एसएसआर की बहन Shweta Singh कृति ने एक बहुत बड़ी बात कही है, जिसको सुनकर, जिसको समझकर आपको भी अभी लगेगा कि कैसे अपने भाई के इंसाफ के लिए वो एक एक दिन गिन रही हैं। उनको सपोर्ट किया है रंगोली, कंगना रनौत की बहन ने। आखिर क्या है ट्वीट, बताएंगे आपको इस video में। Then उसके बाद आपको यह भी बता दूं कि पवित्र रिश्ता को पूरी तरह से बायकॉट करने की मांग सोशल मीडिया पे उठ रही है। अब ना चाहते हुए भी लोग अब इसको पूरी तरह से बायकॉट करने की शुरुआत कर चुके हैं। आखिर क्यों, क्या रीजन है, बताएंगे आपको इस video में। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आज इस video में बात करने वाले हैं, तो इस video पे बने रहिएगा क्योंकि ये video काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप लोगों के लिए। आज एसएसआर हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उनकी बहन हमेशा एक बात हमेशा उठाती हैं, इंसाफ की आवाज़। और वो कितना भी कोशिश कर ले, लोग दबाने की कोशिश करें और कुछ लोग दबाने की कोशिश भी किए, लेकिन कोई फायदा और कोई फर्क नहीं पड़ा। उनकी बहन हमेशा अपनी आवाज़ को बुलंद रखती हैं, लेकिन इस बार, इस बार जो ट्विटर पे जो उन्होंने बात करी है, पूरी तरह से सोशल मीडिया पे लोग उनको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करने लगे हैं। और उनके सपोर्ट में कौन-कौन लोग उठे हैं वो भी बताऊंगा आपको इस video में। इससे पहले आपको ये बता दूं कि उनकी बहन कुछ दिन के लिए उनकी आत्मा की शांति के लिए, उनकी इंसाफ की आवाज़ उठाने के लिए जाकर के पहाड़ों के बीच में रह करके अपने भावनाओं को व्यक्त कर रही थी, अपने भाई को याद कर रही थी, उनके वो पुराने दिन को याद कर रही थी जो अपने भाई के साथ उन्होंने बिताया, वो पल, वो खुशी के पल जो अपने भाई के साथ बिताने के बाद इंसान कभी भूल नहीं सकता। और बताइए, ऐसे ट्वीट को करके यही चीज को सिद्ध करती हैं उनकी बहन कि किस तरह से एक एक दिन को, एक एक पल को उनकी बहन गिन रही है कि आज मेरा भाई मेरे पास नहीं है। वो तकलीफ, वो फीलिंग्स एक बहन और एक पिता ही अपने बच्चे के लिए, अपने भाई के लिए महसूस कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। आखिर कौन सी ऐसी बात उन्होंने लिखी है? सबसे पहले आपको बता दूं कि Shweta Singh कृति हमेशा अपनी आवाज़ों को बुलंद रखती हैं और हमेशा ये आवाज़ अगर अभी तक जिंदा है तो कहीं ना कहीं Shweta Singh कृति की वजह से ही है। और कोई भी बातें हो वो अपनी बेबाकी तरीके से रखती हैं, कभी भी डरती नहीं, क्योंकि वो गलत नहीं है। जो डरते हैं, जो डर करके रहें, वो खुल करके सोशल मीडिया पे आते भी नहीं हैं। लेकिन इनकी बातें और इनकी ट्वीट से तो यही पता चलता है कि Shweta Singh कृति आज भी एक उम्मीद और एक आशा के साथ लगी हुई हैं कि मेरे भाई को इंसाफ जरूर मिलेगा। अब जो Shweta Singh कृति ने जो ट्वीट किया है, उस ट्वीट को मैं आपको दिखाने जा रहा हूं।
उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि 55 सप्ताह हो गया अपने भाई के बिना जीने के लिए और मैं कैसे जी रही हूं, एक एक पल वो मैं जानती हूं। आज भी Shweta Singh कृति को ये उम्मीद है, एक भरोसा है कि मेरे भाई को इंसाफ मिलेगा। और आपको ये भी बता दूं कि उन्होंने आगे ये भी ट्वीट में लिखा कि मैं तुम्हें मिस करूंगी, तुम जहां भी हो तुम खुश रहो और ये तुमसे वादा है कि तुम्हें इंसाफ मिल करके रहेगा। इस ट्वीट को उनकी जो कंगना रनावत की बहन है, जो रंगोली हैं, उन्होंने रिट्वीट किया और उनको सपोर्ट किया और कहा कि एक एसएसआर पूरे देश और दुनिया के लिए मिसाल है और कहीं पूरी तरह से मैं भी उम्मीद करती हूं, आशा करती हूं कि उन्हें इंसाफ ज़रूर मिलेगा। आप लोग अपनी हिम्मत बना करके रखिए, विश्वास बना करके रखिए। तो इस तरह से फिर से एक बार सोशल मीडिया पे वापसी करी है Shweta Singh कृति ने और उनको सपोर्ट किया है रंगोली चंदेल ने। तो इस तरह का माहौल जिस तरह से दिख रहा है ये अपने आप में एक बड़ी बात है, जिसे लगता है देखने के बाद कि सच में एक पॉजिटिविटी फिर से आ रही है इस केस में। और कुछ चीज़ें हैं जो अब सीबीआई को आकर के इस बात को पूरी तरह से एक्सप्लेन करनी चाहिए, पूरी तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ। pavitra rista 2 आई नहीं, लेकिन सोशल मीडिया पे बायकॉट pavitra rista 2 की जो खबरें हैं वो फैलने लगी, ट्विटर पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे। और आपको ये भी बता दूं कि पवित्र रिश्ता में मानव की वजह से, यानी Sushant Singh Rajput की वजह से पवित्र रिश्ता फेमस था। हर घर में पवित्र रिश्ता को देखा जाता था मानव के रूप में, ना कि अर्चना के रूप में, ना कि अंकिता लोखंडे के रूप में। लेकिन अंकिता लोखंडे बीच में आकर के सीबीआई फॉर एसएसआर कह के पूरी तरह से फेम और पब्लिसिटी ले लेती हैं और फिर से पवित्र रिश्ता, क्योंकि पूरे प्लानिंग होती है, ये अचानक प्लानिंग नहीं हुआ है, ये एक साल से प्लानिंग चल रहा था और इसीलिए ये पीआर स्टंट करती हैं सीबीआई फॉर एसएसआर, क्योंकि एक दिन का काम नहीं होता है pavitra rista 2 को लॉन्च करना, ये एक साल से चल रहा था कार्यक्रम। तो इसीलिए इन्होंने स्टार्टिंग में एसएसआर के नाम पे पब्लिसिटी करी और बीच में उनको लाके घसीटा और पब्लिक के सेंटिमेंट के साथ खेला। लेकिन जिस तरह से अब pavitra rista 2 आई है और इसमें अंकिता लोखंडे शूटिंग कर रहे हैं, आपको बता दूं कि 2014 में ही इस शो को बंद कर दिया गया था, हालांकि बीच में एसएसआर ने इस शो को छोड़ दिया था। तो then उसके बाद हितेश तेजवानी मानव का कैरेक्टर करते हैं, लेकिन हितेश तेजवानी के आने के बाद इतने शो को टीआरपी नहीं मिलती है, क्योंकि क्योंकि आपको मैं बता दूं, क्योंकि एसएसआर की जो जगह थी हर घर में एक मासूम मानव के रूप में थी, जो कि पूरे देश और दुनिया के लोग उनको देखना चाहते थे। लेकिन वहां पे हितेश तेजवानी आए, चाहे शाहिर शेख आए, ये सब नहीं चल रहे हैं। और जिस तरह से अभी pavitra rista 2 की अनाउंसमेंट हुई है, और आपको बता दूं कि बीते दिनों pavitra rista 2 की जो शूटिंग स्टार्ट हुई है, तब से सोशल मीडिया पे पूरी तरह से अंकिता लोखंडे को, एकता कपूर को पूरी तरह से सोशल मीडिया पे लोगों ने ट्रोल करना शुरू कर दिया और यह भी कहना शुरू कर दिया कि थोड़ा तो शर्म करो, अभी एसएसआर को इंसाफ नहीं मिला और किस पर्पस पे, किस बेसिस पे तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि तुम इस शो को लेकर के आ गए। कभी आज तक तुमने सेट पर, कभी आपने कभी एसएसआर के लिए आवाज़ नहीं उठाई कि सीबीआई का फाइनली रिपोर्ट क्या है। कभी आपने एकता कपूर, कभी आपने कॉल करके ये एसएसआर के फैमिली से नहीं पूछा कि क्या अभी आपकी स्थिति है, कैसे हैं, एक सांत्वना दिलासा तक नहीं दिया। तो इस पर से यही सवाल उठ रहे हैं सोशल मीडिया पे, लोग कह रहे हैं कि थोड़ा सा तो शर्म आनी चाहिए लोगों को, सिर्फ और सिर्फ लोगों को यहाँ पे पैसे दिखते हैं, लोगों की सेंटिमेंट और फीलिंग की कोई कदर ही नहीं है। अभी Aamir Khan पूरी तरह से चर्चित हैं, पूरी तरह से चर्चा में हैं। वो जितना ही सोशल मीडिया से दूर रहने की कोशिश करते थे, आज पूरी तरह से सोशल मीडिया उन्हीं के नाम से भरी हुई है। बीते दिनों आपको पता है कि किस तरह से वो अपने तलाक को लेकर के चर्चे में थे किरण राव के साथ, और लोगों ने यह भी कहा कि उन्हें शर्म आनी चाहिए कि तीन-तीन बच्चे हैं और वो कैसे तलाक दे सकते हैं। रीना दत्ता के साथ इतने बड़े समय को उन्होंने पूरी तरह से बिताया, फिर किरण राव के साथ पंद्रह साल बिताया। मतलब इतने दिन बाद अगर कोई तलाक देता है तो सच में थोड़ा सा तो सोचनीय बात होता है। लेकिन फिर से एक बार Aamir Khan चर्चे में है, लेकिन इस बार क्यों चर्चे में है Aamir Khan, मैं आपको बता दूं कि वो उनकी शूटिंग लाल सिंह चड्ढा लद्दाख में हो रही है और फिर से एक बार वो निशाने पे आ गए हैं। लद्दाख में उनकी टीम जब शूटिंग कर रही थी तो वहाँ पे जिस तरह से नेचुरल ब्यूटी है, वहाँ जिस तरह से साफ सुथरा है, जिस तरह से लोग इतने वहाँ ताजगी और फ्रेश का अनुभव करते हैं, ऐसी जगह पे ये जा कर के वहाँ पे कचरा को फैला देते हैं। इस पर से वहाँ के जो वसिंदा हैं वो ट्विटर पे एक वीडियो डालते हैं और ये कहते हैं कि ये जो Aamir Khan है अपने आप को जो परफेक्शनिस्ट मानता है और सत्यमेव जयते में फिलॉसफी बड़े-बड़े झाड़ता है, और आज लाल सिंह चड्ढा फिल्म के शूटिंग में आकर के जिस तरह से इन्होंने पूरी तरह से गंदगी फैला दी है, पूरी तरह से शर्मसार है। हम लोगों ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये लोग ऐसा काम कर सकते हैं। हमारे जो नेचुरल ब्यूटी है उसको गंदा करने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। तो क्या अब जो सवाल उठ रहे हैं सोशल मीडिया पे, फिर से एक बार Aamir Khan को निशाना साधा है और पूछ रहे हैं लोग कि क्या आप लोग सिर्फ फिल्मों में ही फिलॉसफी झाड़ते हैं और रियल लाइफ में आप इस तरह की हरकतें करते हैं। हालांकि इन सारे मुद्दों पे, इन सारे बातों पे आप लोगों की क्या सोच है, आप लोग क्या सोचते हैं इस विषय में, अपनी विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।